नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। Bihar में पंचायत चुनाव को लेकर तैयारियां शुरू हो गई है, जिसके तहत ही राज्य निर्वाचन आयोग की तरफ से समय समय पर अपडेट जारी किए जा रहे हैं। साथ ही चुनाव आयोजन को लेकर अब तक कई सारी गाइडलाइन भी जारी की गई है। इसी बीच अब राज्य निर्वाचन आयोग ने एक और बड़ा अपडेट जारी कर दिया है, जिसके तहत संभावित सितंबर अक्टूबर में शुरू होने वाले पंचायत चुनाव में किन किन कर्मचारियों की ड्यूटी लगेगी, इस बात का खुलासा किया गया है। राज्य निर्वाचन आयोग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार पंचायत चुनाव का आयोजन करवाने के लिए लगभग चौंतीस हजार कर्मचारियों की जरूरत होने वाली है, जिसको लेकर कार्मिक कोषांग को सूची तैयार करने के लिए आदेश जारी कर दिया गया है, जिसके तहत अब मतदान कर्मियों की तैनाती रैंडमली की जाएगी। इसी के अनुरूप सारी तैयारी की जाएगी। इस बाबत सभी विभाग के अधिकारियों और कर्मचारियों का डेटा तैयार करने का आदेश जारी किया गया है, ताकि समय रहते मतदान कर्मियों की जरूरत को पूरा किया जा सके। इसके साथ ही इस बात का ख्याल भी रखा जाएगा कि अगर पंचायत चुनाव के दौरान किसी भी जिले में कर्मियों की कमी महसूस होती है तो इसकी कमी दूसरे जिलों के कर्मियों से पूरी की जाए। इसके साथ ही पंचायत चुनाव को लेकर दूसरे राज्य से EVM लाने का सिलसिला शुरू हो गया है। ऐसे में गठित किए गए EVM कोषांग के पदाधिकारियों से EVM का सुरक्षित रखरखाव करने का आग्रह किया गया है। साथ ही आने वाले सभी EVM के फर्स्ट लेवल जांच की तैयारी करने का आग्रह भी किया गया है। हालांकि EVM के रखरखाव को लेकर कर्मचारियों को पहले ही प्रशिक्षण देने का काम किया जा चुका है। साथ ही डी एम ने प्रशिक्षण कोषांग को निर्देश दिया है कि कार्मिक कोषांग से अधिकारियों और कर्मचारियों की सूची लेकर उनके प्रशिक्षण की व्यवस्था की जाए, ताकि पिछली बार की तरह इस बार भी EVM को लेकर मामला न फंसे और पंचायत चुनाव का आयोजन समय पर शांतिपूर्ण तरीके से कराया जा सके। इसके साथ ही स्ट्रांग रूम के नोडल पदाधिकारियों और बी डी ओ को प्रखंड में स्ट्रांग रूम के स्थल के चयन का निर्देश भी दिया गया है। वहीं पंचायत चुनाव के दौरान जरूरी काम को लेकर हाल ही में बैठक का आयोजन करवाया गया था। आयोजित बैठक में डी डी सी डॉक्टर सुनील कुमार झा, अपर समाहर्ता राजस्व राजेश कुमार, अपर समाहर्ता आपदा डॉक्टर अजय कुमार, सहायक समाहर्ता श्रेष्ठ अनुपम, अनुमंडल पदाधिकारी पूर्वी एवं पश्चिमी निदेशक डी आर डी ए प्रभारी पदाधिकारी आपदा प्रशाखा विकास कुमार, जिला पंचायती राज पदाधिकारी, जिला जनसंपर्क अधिकारी सहित सभी कोषांग के नोडल पदाधिकारी उपस्थित थे। पंचायत चुनाव के दौरान वाहन कोषांग को यह भी आदेश दिया गया है कि मतदान दल को प्रखंड तक, फिर वहां से मतदान केंद्र तक भेजने के साथ ही गश्ती दलों और अधिकारियों के आने जाने के लिए जरूरी वाहनों का आकलन पहले ही कर लिया जाए। इसके साथ ही सभी वरीय पदाधिकारियों को इस बाबत कार्य योजना बनाने का निर्देश जारी कर दिया गया है। इसके साथ ही पंचायत चुनाव को ध्यान में रखते हुए मीडिया कोषांग, आदर्श आचार संहिता, मूलभूत सुविधा, मतपत्र और सामग्री कोषांग को भी अलग अलग दिशा निर्देश जारी कर दिए गए हैं। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि कोरोना के मामलों में आ रही कमी के साथ ही Bihar में पंचायत चुनाव को लेकर तैयारियां शुरू हो गई हैं। दस चरणों में आयोजित किए जाने वाले चुनाव की तैयारियां अगस्त महीने से होने की उम्मीद जताई जा रही है। साथ ही सितंबर अक्टूबर महीने में चुनाव संपन्न करवाने की संभावना जताई गई है। हालांकि पंचायत चुनाव को लेकर सारी स्थिति कोरोना के मामलों पर निर्भर करेगी। अगर मामलों में कोई वर्तमान वृद्धि देखने को नहीं मिलती है और वर्तमान स्थिरता बनी रहती है तो पंचायत चुनाव समय पर आयोजित करवाए जाएंगे। हालांकि वर्तमान समय में पंचायत की बागडोर परामर्शी समिति के हाथों में है, क्योंकि पहले E V M और फिर कोरोना के मामलों के कारण पंचायत चुनाव का आयोजन समय पर नहीं हो पाया और पंद्रह जून को पंचायत प्रतिनिधियों का कार्यकाल समाप्त होने के बाद पंचायतों की जिम्मेदारी समिति के पास चली गई है। इसके साथ ही आज के इस वीडियो में बस इतना ही। तब तक के लिए धन्यवाद।